दोस्तों STUDY91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष World Geography की अगली क्लास को लेकर हाजिर हूं। आज हमारा 274 नंबर का लेक्चर है। अगर आप Geography की बात करेंगे तो आज हमारा 44वें नंबर का लेक्चर है। इसी सीरीज में 150 लेक्चर में हम लोगों ने केवल और केवल इतिहास विषय को कवर किया। आगे के 80 लेक्चर में हम लोग संविधान विषय को कवर किए और अब हम लोग World Geography को कवर कर रहे हैं। एक एक टॉपिक पर दोस्तों हम लोग क्लास देते हैं। कभी आप इस सीरीज से जुड़ेंगे तो बहुत फायदा होगा। देखिए, आपने चाहे ऑनलाइन कोचिंग किया, चाहे ऑफलाइन किया, चाहे सेल्फ स्टडी किया, चाहे जो भी हो, लेकिन कम से कम आपको इन सवालों का जवाब आना चाहिए, क्योंकि वो सवाल हैं जो बार-बार हर प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाते हैं। कई बार बच्चे पूछते हैं कि सर ये किस परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आपने वही वाली बात कर दिया कि टू प्लस टू फोर होता है, सर ये किस परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए, आप चाहे कोई भी परीक्षा देंगे, जोड़ घटाना गुणा भाग, ये सब तो हर परीक्षा में आता है ना। ये बेसिक चीजें हैं, ये बेसिक चीजें, इसलिए आप ये ना पूछिए, ठीक है। अगर आप यही सब पूछेंगे तो मतलब ये बेस है, कम से कम ये जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। और ये सारे सवाल दोस्तों एनसीईआरटी से लेकर हर एक किताबों में दोस्तों आपको मिलेंगे, जहां से सारे सवाल बनाए जा रहे हैं, ठीक है। जो आज हमने टॉपिक चूज किया दोस्तों, वो विश्व के मुख्य रेगिस्तान वाले चैप्टर से दोस्तों टॉपिक चूज किया। बहुत सारे रेगिस्तान हैं दुनिया भर में, उन सभी रेगिस्तानों से तमाम सवाल बनते हैं। और देखिए ऑन स्क्रीन मैं आपको 8190 तक सवाल पढ़ा चुका हूं। आज की क्लास अगर आप देखेंगे तो 8191 से लेकर 8220 तक के सवालों पे चर्चा किया जाएगा, ठीक है। मैंने आपसे कहा था कि कभी 10,000 हो जाएगा सवाल ना, आपको पता भी नहीं चलेगा। आइए सीधे आगे बढ़ते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं। ध्यान देंगे, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से कई सारे विषय के लिए फाउंडेशन कोर्स लॉन्च किएंगे। फाउंडेशन कोर्स बहुत छोटे-छोटे बैच हैं दोस्तों, अलग-अलग विषय के आप चाहें तो इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। चलिए सीधे आते हैं सवालों पर। इत्मीनान से सवाल पढ़िए और एक-एक सवाल का जवाब देने का प्रयास कीजिए, ठीक है। पढ़ा जाए सवाल को। चलिए 274 नंबर का लेक्चर है, ध्यान दीजिएगा। पहला सवाल दे रहा है कि, कि अच्छा 3 लाइन का सवाल, सवाल देख के बच्चा परेशान है कि सर इतना बड़ा सवाल। अरे डरो मत यार, सवाल सिर्फ बड़ा है, कोई दम वम नहीं इस सवाल में। पहले सवाल पढ़ो तो सही। लिख रहा है किस जलवायु प्रदेश में वर्षा इतनी अनिश्चित होती है, मतलब कोई फिक्स टाइम नहीं वर्षा का, कभी भी वर्षा हो जाती है, अनिश्चित भी है। अनिश्चित मतलब वर्षा का कोई निश्चित समय नहीं। जैसे हमारे यहाँ तो चलो वर्षा ऋतु आएगी तो पता है कि हम बारिश होगा, ठंडी का समय आएगा तो पता है हाँ ठंडी पड़ेगी, गर्मी का समय आएगा तो पता है कि हाँ गर्मी पड़ेगी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर वर्षा क्या है, अनिश्चित होती। पहली लाइन। दूसरी लाइन लिख रहा है दोस्तों, आ, होती है कि कई स्थानों पर वर्षा होती ही नहीं है, ठीक है। कई ऐसे स्थान है जहां वर्षा, आप ही बता दो जहां वर्षा नहीं होता उस स्थान को क्या कहते हैं सर, डेजर्ट कहते हैं, मरुस्थल कहते हैं। जवाब मिल गया ना, लेकिन इतना आसान जवाब नहीं। यहाँ पर उस जलवायु क्षेत्र का नाम बताना है। मरुस्थल कोई जलवायु क्षेत्र नहीं है, मरुस्थल एक स्थान विशेष को आप कह सकते हैं, लेकिन उस ज-, आपसे क्या पूछा है, किस जलवायु प्रदेश में, आपको उस जलवायु प्रदेश का नाम बताना है। सुनो अभी रुको, आपका जवाब सही है, मैं नहीं कह रहा हूं गलत है। जबकि कभी-कभी एक ही दिन में 5 से 10 सेंटीमीटर तक वर्षा हो जाती है। तो हम किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों, आपने पढ़ा होगा पीछे, हमने पढ़ाया था आपको उष्ण उपोष्ण उष्ण उपोष्ण मरुस्थलीय जलवायु क्षेत्र, मरुस्थलीय, मरुस्थलीय जलवायु क्षेत्र, ठीक है, याद रखिएगा वह क्षेत्र है जहां पर या तो वर्षा क्या होती, अनिश्चित होती है, या वर्षा होती ही नहीं है, या होती भी है तो बहुत नाम मात्र की वर्षा होती है। भाई 5 से 10 सेंटीमीटर है क्या, 25 सेंटीमीटर की वर्षा भी कुछ नहीं होती, तो 5 से 10 दे रहा है, ठीक है, कुछ नहीं है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। वही है कि आपको प्यास लगा और कोई आपको एक चम्मच पानी पिला, एक चम्मच पानी, एक चम्मच जहर पी के आदमी मर सकता है, एक चम्मच पानी पी के क्या होगा जी? तभी तो आदमी कहता है चुल्लू भर पानी में डूब, चुल्लू भर पानी में कैसे कोई डूब जाएगा, उतना तो नकियस खींच जाएगा, ठीक है, भले जो है उसकी हालत खराब हो जाए, कि क्या हो सकता है बताइए, एक चुल्ली पानी होता कितना है, ठीक है, समझो बात को, ये सब बात की बातें हैं केवल, ठीक है। आगे दे रहा है कि किस जलवायु प्रदेश में एक ही दिन में होने वाली भारी बारिश से आकस्मिक और क्षणिक बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। दोस्तों ये उष्ण उपोष्ण का जो मरुस्थली जलवायु क्षेत्र है, इसमें कुछ ऐसे स्थान होते हैं जो सहारा तुल्य के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? सहारा तुल्य प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। वहां पर दोस्तों कभी बारिश एक तो बहुत कम होती है, लेकिन कभी-कभी एक ही दिन में इतनी बारिश आ जाती है, वहां बाढ़ आ जाता है, इतनी बारिश भयानक। ये सहारा तुल्य प्रदेश स्पेशली मरुस्थली में दोस्तों बहुत बड़े मरुस्थल के क्षेत्र हैं, ठीक है, उसमें सहारा तुल्य स्थानों में कुछ ऐसे स्थान है, स्पेसिफिक स्थान है जहां पर इस तरह के केस भी देखे जाते हैं। ये थोड़ा सा लीक से हटकर था, हर बच्चों को लगा कि भाई सहारा तुल्य है तो रेगिस्तान होगा, उसके दिमाग में ये जवाब आएगा ही नहीं कि नहीं सहारा तुल्य में कुछ ऐसे स्पेसिफिक स्थान होते हैं जहां पर आकस्मिक वर्षा से बाढ़ तक आ जाती है। ये, ये उसी को पता होगा जिसने कभी क्लास में लाइन सुना होगा। अगर लाइन ही नहीं सुना तो कैसे याद होगा, आप मुझे बता दो, सवाल बनता है ना, इसको ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल दे रहा है कि कौन सा जलवायु प्रदेश उपोष्ण उच्च दाब की पेटी में स्थित है। कहां पर स्थित दोस्तों? कह उपोष्ण हाई प्रेशर बेल्ट में स्थित है, जहां वायु ऊपर से नीचे उतरती है और उसी कारण तो वर्षा होती है। वायु दोस्तों ऊपर से नीचे उतरती है तो कैसी वर्षा होगी? आप पढ़ते हैं चक्रवाती वर्षा होगी ना। खैर चाहे जो भी हो, यहां पर आपका जवाब क्या होगा दोस्तों? आपका जवाब होगा सहारा तुल्य प्रदेश, ठीक है। सहारा तुल्य प्रदेश में दोस्तों याद रखेंगे इस प्रकार की वर्षा होती है, तभी तो आकस्मिक वर्षा है, ठीक है, तभी से हम क्या कर रहे हैं, आकस्मिक वर्षा का नाम दे रहे हैं, तो ये भी आप ध्यान में रखेंगे। चलिए और आगे आ जाइए। अगला सवाल दे रहा है कि किस प्राकृतिक प्रदेश के वृक्षों की जड़ें, वह कौन सा प्राकृतिक प्रदेश है जहां वृक्षों की जड़ें जमीन में काफी गहराई तक चली जाती हैं ताकि वो जल का अवशोषण कर सके। जल का क्या कर सके दोस्तों? अवशोषण। देखिए जितने भी पेड़ पौधे होते हैं उनको दोस्तों क्या चाहिए? जल तो चाहिए, अपने विकास के लिए जल तो चाहिए ना। अब जल तो दोस्तों यहां पर होगा नहीं, मैं किसकी बात कर रहा हूं, अगर वो मरुस्थली क्षेत्रों में वो पेड़ पौधे हैं दोस्तों वहां पे जल होगा नहीं, जल होगा नहीं तो जल की तलाश में जो पौधे हैं, पौधों की जड़ें जल की तलाश में और गहरे स्थानों पर चलती चली जाती हैं। तो दोस्तों ये किस लिए जाती हैं? जल का अवशोषण करने के लिए, उस जल को प्राप्त करने के लिए जाती है दोस्तों। तो मैं किसकी बात कर रहा हूं? ये बात कर रहा हूं मैं सहारा तुल्य प्रदेशों की, ठीक है, सहारा, सहारा तुल्य, तुल्य प्रदेशों की बात कर रहा हूं। वहां पर दोस्तों और गहराई में ये जड़ें चली जाती हैं।
समझ रहे हैं? इसी तरह से तो ऐसा क्यों होता है, समझ के बात को ना, तो याद रखेगा ये पानी की तलाश में जाती है। और सिंपल सी बात है भाई। अच्छा, इसका मतलब सर मरुस्थलीय क्षेत्रों में जितने भी वनस्पतियां होंगी क्या उनकी जड़ें ज्यादा गहरे तक जाती? हाँ, ये सभी वनस्पतियों की बात करो, ये कोई पर्टिकुलर एक दो वनस्पति की बात नहीं हो रही, ये सभी वनस्पति के साथ ऐसा होता है दोस्तों, पानी की तलाश में गहरे स्थान पे चली जाती है। इसका मतलब सर जहां पानी ऊपर होता होगा वहां जड़ें नीचे तक नहीं जाती होंगी, वो भी सही है आपकी, ठीक है भाई। अगर पानी की तलाश में, अगर पानी मान लीजिए ऊपर ही मिल जाए, मान लीजिए मैदानी क्षेत्रों की बात करते हैं, ठीक है, वहां पानी तो ऊपर ही मिल जाएगा, जल्दी मिल जाएगा दोस्तों। ऐसे में जो जड़ें वो गहरे स्थान तक क्यों जाएंगी? इतने समझदार तो आप भी, छोटा छोटा सवाल ना पूछा करें। आगे देखिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल दे रहा है कि किस प्राकृतिक प्रदेश के वृक्षों की पत्तियां, ठीक है, पत्तियां व तने क्या होते हैं दोस्तों, मोटे होते हैं। देखिए क्यों होते हैं पहले ये समझिए, हर चीज रटिए मत। मैं चाहूं तो इसका जवाब बता के जा सकता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरी क्लास में अगर आप हैं तो इसी क्लास में आपको सारे सवाल के जवाब याद होने चाहिए। ऐसा क्यों होता है पहले बात समझिए। देखिए अगर पत्तियां पतली होंगी, एक तो क्षेत्र मरुस्थली है, सहारा तुल्य क्षेत्र है, यानी खूब टेम्परेचर ज्यादा होगा, समझ रहे बात को ना भाई, मरुस्थल में टेम्परेचर कम तो होगा नहीं, टेम्परेचर खूब ज्यादा होगा। पत्तियां अगर पतली होंगी तो दोस्तों जल नहीं जाएंगी, तो पत्तियां मोटी होंगी तो अपने आप को लंबे समय तक सुरक्षित रख सकती हैं, ठीक है। इसके अलावा लंबी होने के साथ साथ पत्तियों पे ढेर सारे कांटे भी हो सकते हैं, क्यों? अपनी रक्षा के लिए, कोई जानवर आके उसे खा ना ले, समझ रहे हैं ना, इसलिए दोस्तों होता है ऐसा, ठीक है। फिलहाल कांटे का और भी कारण है दोस्तों, कांटे इसलिए भी निकल जाते हैं, देखिए फूल तो निकल नहीं सकता, फल तो बन नहीं सकता भाई, वैसे उनको जो है अपने रहने, अपने जीने खाने के लिए उनको पानी नहीं मिला तो फल फूल कहाँ से बनेगा, ठीक है। फल फूल वहां बनता है जहां खूब वर्षा वाला क्षेत्र हो, वहां पे उतनी ज्यादा फल फूल आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे केस अलग हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम किसकी बात कर रहे हैं, ये सहारा तुल्य प्रदेश की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं, ये सहारा तुल्य प्रदेश की बात कर रहे हैं। जैसे आपने नागफनी वगैरह देखा है, उदाहरण के तौर पर, उदाहरण के तौर पर बताऊं आपको, आपने नागफनी देखा है ना, नागफनी, ठीक है, नागफनी, नागफनी देखिए कैसा होता है, उसकी पत्तियां ये मोटी मोटी पत्तियां, ठीक है, वो, वो आप उसका तना समझिए चाहे पत्ती समझिए, ये सब मोटी मोटी होती है दोस्तों, ठीक है, ये इसी वजह से होती है, इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा किस प्राकृतिक प्रदेश के कुछ पौधों की पत्तियां एक प्रकार के मोम से ढकी होती हैं, ठीक है, ताकि नमी को बनाए रखा जा सके। दोस्तों पुनः आपका जवाब क्या हो जाएगा, सहारा तुल्य प्रदेश। सर ये आप ना आज हमें बताए थे, आज रेगिस्तान के बारे में पढ़ाने वाले थे, ये तो सब इधर उधर का सवाल बता रहे। देखिए होता क्या है ना, जब कोई चैप्टर पे काम किया जाता है तो कभी-कभी सवाल ज़्यादा मिल जाते हैं, कभी कम मिल जाते हैं। तो पिछले चैप्टर के चार छह सवाल मुझे और अच्छे मिल गए, अच्छे मिल गए तो लगा कि आपसे शेयर कर लें, क्योंकि चाहता तो ना शेयर करता, लेकिन शेयर करूंगा तो किसका फायदा बताओ मुझे, आप ही का फायदा है ना, तो आप ही के लिए तो शेयर किया मैंने। अगला सवाल दे रहा है कि किस जलवायु प्रदेश में मुख्यतः नागफनी और कटीली वनस्पतियां पाई जाती हैं, तो पुनः आपका जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों, सहारा तुल्य प्रदेश, ठीक है, सहारा तुल्य प्रदेश में ही दोस्तों क्या पाई जाती हैं, चाहे आपसे नागफनी के बारे में बात करें, चाहे गहरी जड़ों के बारे में बात करें, चाहे मोटे पत्तियों और तनों के बारे में बात करें, सब चीज का एक ही जवाब दीजिएगा, कंफ्यूज नहीं होना आपको, ठीक है। आगे बढ़िए, करा सहारा प्रदेश की वनस्पतियों को क्या कहा जाता है, ठीक है। सहारा प्रदेश की वनस्पतियों को क्या कहा जाता है? आप ऐसा, अगर मैं आपसे एक अलग सवाल पूछूं, क्या आप ऐसा कर सकते हैं, सहारा प्रदेश की वनस्पतियां मतलब ऐसी वनस्पतियां जो पानी के अभाव में अपने आप को जिंदा रखी, क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? ठीक है, पानी के अभाव, अभाव में, अभाव में जीवित वनस्पतियां, जीवित, जीवित वनस्पतियां, क्या मैं कह सकता हूं? ऐसा नहीं कि पानी मिलता नहीं, लेकिन उतनी मात्रा में नहीं मिलता जितना औरों को मिलता है ना। तो याद रखिए इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं जीरो फाइट। क्या कहते हैं? वहां फाइट है, लेकिन कैसी फाइट है दोस्तों? जीरो फाइट है, ठीक है। ये याद करने का तरीका है, इसे याद रखेंगे, जीरो फाइट कहा जाता है इसे। बहुत अच्छा सवाल है, परीक्षा में बार बार पूछा जाता है आपसे, ठीक है। आ जाइए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करा संसार का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा? संसार का सबसे बड़ा रेगिस्तान, ठीक है। अच्छा यहां पे भी दोस्तों दो जवाब आप याद रखिएगा। अगर दोस्तों पूछे संसार का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान, ठीक है, तब जवाब क्या होगा दोस्तों? तब आप कहेगा सहारा मरुस्थल। क्या कहेंगे? सहारा मरुस्थल, ठीक है, सहारा मरुस्थल। लेकिन यदि आपसे दोस्तों कह दे ठंडा रेगिस्तान, ठंडा रेगिस्तान, तब आप क्या कहेंगे दोस्तों? याद रखेंगे, तब आप कहेंगे अंटार्कटिका। क्या कहेंगे? अंटार्कटिका को दोस्तों क्या कहा जाता है? ठंडा मरुस्थल कहा जाता है, ठीक है। तो आप ध्यान दे दीजिएगा कि आपसे गर्म वाला पूछा कि ठंडा वाला पूछा, ठीक है। तो ये सवाल भी आपको याद रखना है। ऐसा भी होता है क्या? हाँ होता है ना, तभी तो आपको बता रहा हूं। अगला सवाल देखिए, कह रहा है विश्व के सबसे बड़े रेगिस्तान सहारा का क्षेत्रफल कितना है, ठीक है। चलिए सहारा का छोड़िए, आप भारत का पहले क्षेत्रफल बताइए। किसका बताइए कि भारत का क्षेत्रफल कितना है, ठीक है। दोस्तों बच्चा बच्चा जानता है बत्तीस लाख चौरासी हजार, ठीक है, बत्तीस लाख चौरासी हजार मोटी मोटा लिखिए, ठीक है, चौरासी हजार किलोमीटर, यहाँ लगभग शब्द लिख दीजिए, ठीक है, ज्यादा अंदर नहीं जाना फिर कंफ्यूजन में आ जाएंगे, ठीक है। भारत के क्षेत्रफल के दोगुने से ज्यादा, दोगुने ज्यादा मतलब बत्तीस दूना चौसठ, ठीक है। तो सहारा रेगिस्तान का जो क्षेत्रफल है चौसठ नहीं, आप सीधे सीधे यहां करिए चौरानवे लाख वर्ग किलोमीटर। कितना दोस्तों? चौरानवे लाख वर्ग वर्ग किलोमीटर, ठीक है, बत्तीस लाख चौसठ हजार वर्ग किलोमीटर यहां लिखिएगा, वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये वर्ग किलोमीटर में आंकड़ा दोस्तों, ये आप याद रखेंगे। इतना बड़ा दोस्तों क्या है? सिर्फ और सिर्फ एक रेगिस्तान और सहारा का रेगिस्तान। आपको पता है ये कहां पड़ता है सहारा का रेगिस्तान? कहां लिखूं? चलिए यहां लिख दे रहा हूं। सहारा का रेगिस्तान दोस्तों यह कितने देशों में फैला है? तो याद रखिएगा दोस्तों, कहा जाता है कि दस देशों में फैला है। और कहां पर दोस्तों यह है? याद रखिएगा ये उत्तरी अफ्रीका महाद्वीप पर है। कहां पर है? उत्तरी अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप पर स्थित है, ठीक है। करा महाद्वीप के किस हिस्से पर स्थित है दोस्तों? ये अफ्रीका के किस हिस्से पर स्थित है? तो एकमात्र ऐसा रेगिस्तान है जो पूर्वी हिस्से पे स्थित है, बाकी जितने भी दुनिया के रेगिस्तान है सब पश्चिमी हिस्से में है। आपको पिछली क्लास में बताया था।
पश्चिमी हिस्से में पाए जाते हैं। केवल और केवल सहारा ऐसा है जो पूर्वी हिस्से में स्थित है, याद रखेंगे। बाकी जितने रेगिस्तान मिलेंगे सब पश्चिम में मिलेंगे, ये तथ्य भी आप याद रखेंगे। अगला सवाल देखिए, कह रहा कि अल्जीरिया, चाड, मिस्र, Eritrea, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia, इन देशों में दोस्तों कौन सा रेगिस्तान फैला हुआ है? दोस्तों इसी की तो बात कर रहे हैं, सहारा रेगिस्तान, ठीक है। जो सहारा रेगिस्तान है इसका विस्तार दोस्तों कितने देशों में है? याद रखेगा 10 देशों में फैला हुआ है, ठीक है। तो मामूली बात नहीं भैया, आप सोच लो और फिर देख लो ना कितना बड़ा है, चौरानवे लाख सॉरी चौरानवे लाख वर्ग, कहीं कहीं पर आंकड़ा बानवे दिया है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, यहाँ बानवे से चौरानवे कर लीजिए, बानवे से चौरानवे लाख वर्ग किलोमीटर भाई, तो ज्यादा क्यों ना हो, हाँ इसको भी आप याद रखेंगे। अगले सवाल पर आइए, करा Iraq, Jordan, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arab, संयुक्त अरब अमीरात, यमन, इन देश में दोस्तों कौन सा रेगिस्तान का विस्तार है दोस्तों? तो यहाँ पर अरब रेगिस्तान है। कौन सा दोस्तों? यहाँ पर क्या फैला हुआ है? यहाँ अरब रेगिस्तान है, याद रखेगा। इसीलिए तो सऊदी अरबिया में जो रेगिस्तान मिलता है कौन सा है? अरब रेगिस्तान है। इसे अरब रेगिस्तान भी कहते हैं या फिर इसे अरेबियन कहते हैं। क्या कहते हैं? अरेबियन, अरेबियन डेजर्ट। क्या कहते हैं दोस्तों? अरेबियन डेजर्ट के नाम से जानते हैं, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, एक सवाल और देता दोस्तों, जिस तरह से आपने पढ़ा कि बानवे से चौरानवे लाख वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल जो है वो सहारा का था, उसी तरह से जो अरेबियन रेगिस्तान है दोस्तों इसका क्षेत्रफल कितना है? क्षेत्रफल लिखिएगा यहाँ पर, ठीक है। इसका क्षेत्रफल कितना दोस्तों? तो उसका तो चौरानवे लाख वर्ग किलोमीटर पढ़ लिया, इसका बहुत छोटा उसके अपेक्षा तेईस लाख तेईस लाख तीस हजार वर्ग किलोमीटर। कितना दोस्तों? तेईस लाख तीस हजार वर्ग किलोमीटर तक दोस्तों ये फैला हुआ है अरेबियन डेजर्ट, ठीक है। इसको आप याद रखेंगे। बढ़िया सवाल, इतना डिटेल में जाके नहीं पूछता है। अगला है गोबी का रेगिस्तान। जी हाँ दोस्तों, इसका नाम ही गोबी का रेगिस्तान। करा इसका क्षेत्रफल कितना है पहले बताइए, कहाँ फैला हुआ है दोस्तों? तो यह दो देशों में फैला हुआ है, एक तो चीन में, दूसरा मंगोलिया में। चीन और मंगोलिया में दोस्तों कौन सा रेगिस्तान है? याद रखिएगा गोबी मरुस्थल है, गोबी डेजर्ट है। और कितना है दोस्तों? तो लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। कितना दोस्तों? लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में दोस्तों यह फैला हुआ डेजर्ट है गोबी का रेगिस्तान। इसे भी आप याद रखेंगे। आपसे सवाल खाली इतना ही पूछता है कि गोबी का मरुस्थल कहां स्थित है, तो दोस्तों उसे आप बताइएगा, ठीक है। आगे बढ़िए, देखिए Study91 के प्लेटफॉर्म से दोस्तों ये जो जीएस वाली क्लास दी जा रही है ना, ये सुबह नौ बज के छह मिनट पे दी जा रही है। कब दी जा रही है दोस्तों? नौ बज के, नौ बज के लिख लीजिए यहाँ पे, नौ बज के छह मिनट पे, ठीक है। नौ बज के छह मिनट पे दोस्तों एक क्लास दी जा रही है, जिसमें अभी तक आपको ancient history, medieval history, modern history और इंडियन पॉलिटी पढ़ाया जा चुका है। ये पूरा दोस्तों डेढ़ सौ लेक्चर में इतिहास पढ़ाया गया है, अस्सी लेक्चर में संविधान पढ़ाया गया है। उसके बाद दोस्तों आज हम लोग चौवालीसवें लेक्चर को कवर कर रहे हैं। ये हमारी ज्योग्राफी की क्लास है। रात को आठ बजे जो बच्चा नहीं जानता, याद रखे दोस्तों ये हिंदी की क्लास चलती है, जबरदस्त क्लास चल रही है। और इसके अलावा दोस्तों रात को दस बजे आप एक बार ज्वाइन करके देखिए, बहुत शानदार क्लास है दोस्तों। ये स्पेशल क्लास है, इसे हम जीएस भी नहीं कर सकते, इसे हम Gk कर सकते हैं।
जिज्ञासाओं को शांत करने वाली क्लास है। एक बार मौका दीजिए, रात को 10 बजे आ गए ना, दोबारा प्रतिदिन आएंगे, बिना देखे चैन नहीं रहेगा, ठीक है। आगे बढ़िए, करा गोबी का रेगिस्तान का विस्तार किन देशों में दोस्तों? तो बताया तो आपको कि गोबी का रेगिस्तान जो है दोस्तों ये कहां पर है? ये चीन और मंगोलिया देश में फैला हुआ है। कहां पर दोस्तों? यह चीन और मंगोलिया देश में दोस्तों फैला हुआ है। और कितने वर्ग किलोमीटर में है? तो याद रखिएगा लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। कितना दोस्तों? तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में दोस्तों फैला हुआ रेगिस्तान है। कौन सा? गोबी का रेगिस्तान, गोबी डेजर्ट इसे कहा जाता है, ठीक है। आगे देखिए, करा अंगोला हो गया, बोत्सवाना हो गया, नामीबिया हो गया, दक्षिण अफ्रीका देशों में कौन सा रेगिस्तान? देखिए दक्षिण अफ्रीका कहते ही आपको साउथ अफ्रीका की याद आ गई होगी। और बहुत खतरनाक दोस्तों ये रेगिस्तान है जिसका नाम है कालाहारी मरुस्थल, ठीक है। कालाहारी जो मरुस्थल है दोस्तों, रेगिस्तान जो है, यहाँ पर आज भी ऐसी जनजातियां रहती हैं जो इंसानों को मार के खा जाती हैं। कभी एक बार गूगल कीजिएगा, इसके बारे में पढ़िएगा, इतनी भयानक जनजातियां, ये आदमी आठ आठ फीट के, नौ नौ फीट के आदमी, ठीक है, काले काले लंबे लंबे, ठीक है, और वो बख्शते नहीं, ठीक है। कोई भी दूसरे देश का आदमी वहां चला जाए, अब तो बड़े सभ्यता आ गई धीरे धीरे, ठीक है, लेकिन पहले दोस्तों बड़े खतरनाक होते थे लोग, ठीक है। ऐसा गूगल पे मिलता था पढ़ने को, सुनने को, बाकी आप चीजें जान ही रहे हैं। कालाहारी रेगिस्तान का क्षेत्रफल कितना दोस्तों? एक बात तो तय है कि हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों आपने क्या पढ़ा? बानवे लाख वर्ग किलोमीटर में, बानवे से चौरानवे पढ़ा दोस्तों। आपने सहारा पढ़ा हो तो सबसे बड़ा रेगिस्तान है, आप जान ही रहे हैं। फिर आपने अरेबियन पढ़ा हो लगभग तेईस हजार के आसपास, तेईस लाख के आसपास था। फिर आपने गोबी पढ़ा हो तेरह लाख के आसपास था। फिर आप दोस्तों पढ़ रहे हैं किसके बारे में, ये आ, कालाहारी के बारे में कि कालाहारी कितना होता। तो एक बात तो कंफर्म हो गया कि गोबी से आकार में छोटा है, क्योंकि बड़ा होता तो मैं शुरू में ही बता दिया होता। यहां याद रखेगा दोस्तों ये नौ लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कितना? नौ लाख वर्ग किलोमीटर, कम नहीं होता भैया, ठीक है। नौ लाख वर्ग किलोमीटर भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है, ठीक है। नौ लाख वर्ग किलोमीटर में दोस्तों फैला हुआ है। कौन सा रेगिस्तान है? ये जो है कालाहारी मरुस्थल है, ये दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, ठीक है। पेटागोनिया रेगिस्तान का विस्तार किन देशों में दोस्तों? पेटागोनिया नाम सुना है कि नहीं? पेटागोनिया ये अमेरिका में स्थित है। पेटागोनिया ये कहां पर दोस्तों? अमेरिका में स्थित है। और उत्तर, अच्छा उत्तरी अमेरिका की दक्षिणी अमेरिका, याद रखिएगा दोस्तों पेटागोनिया जो मरुस्थल है ये दक्षिणी अमेरिका में स्थित है। कहां स्थित है? दक्षिणी अमेरिका में स्थित है। अच्छा दक्षिणी अमेरिका में पूछ सकता है ना कि कहां पर, तो याद रखिएगा ये स्थित है अर्जेंटीना, अर्जेंटीना प्लस चिली में। कहां स्थित है दोस्तों? अर्जेंटीना और चिली देश में दोस्तों स्थित है। कौन सा? पेटागोनिया मरुस्थल, तो इसे भी आप याद रखेंगे, बढ़िया सवाल दिया, ठीक है। करा पेटागोनिया मरुस्थल का क्षेत्रफल कितना है, ठीक है, इसका क्षेत्रफल कितना है? तो पीछे कालाहारी का लगभग नौ लाख वर्ग किलोमीटर था और इसका और कम हो जाएगा, याद रखेंगे छह लाख सत्तर हजार वर्ग किलोमीटर, छह लाख सत्तर हजार वर्ग किलोमीटर दोस्तों ये किसका क्षेत्रफल है? ये पेटागोनिया मरुस्थल का क्षेत्रफल है, इसे आप याद रखेंगे। एक सवाल और दे रहा दोस्तों, ग्रेट विक्टोरिया, ये ग्रेट शब्द लगा दिया और विक्टोरिया ये रेगिस्तान किस देश में दोस्तों? तो ग्रेट विक्टोरिया जो रेगिस्तान है ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। कहां पर स्थित है दोस्तों? ये कहां पर है?
ग्रेट विक्टोरिया कहां पर दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। और याद रखिएगा यह ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा बड़ा रेगिस्तान है ऑस्ट्रेलिया। पूछता है सवाल कि ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है, तो ग्रेट विक्टोरिया याद रखिएगा। अच्छा, सबसे छोटा पूछ दिया तो मान लीजिए पूछ दिया ऑस्ट्रेलिया का, सॉरी इसको सही कर लीजिए, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया का, का सबसे छोटा, सबसे छोटा, ठीक है, तो क्या बताएंगे दोस्तों? याद रखेगा पेडी, पेडीरिका, पेडीरिका, ठीक है, पेडीरिका जो रेगिस्तान है तो उसका नाम ही यही है, ठीक है, पेडीरिका, पेडीरिका रेगिस्तान ये ऑस्ट्रेलिया का सबसे छोटा रेगिस्तान है, ठीक है, याद रखेंगे आप सभी ना। एक एक बातें आपके लिए इंपॉर्टेंट, जैसे पूरे धरती का पूछ दे, पूरे पृथ्वी का सबसे बड़ा, तब तो दोस्तों आपने सहारा बता दिया, लेकिन गर्म वाला पूछेगा तब, ठीक है। अच्छा, एक सवाल और पूछता, अटाकामा कहां पे? क्या पूछता दोस्तों? अटाकामा मरुस्थल। क्या पूछता है? अटाकामा मरुस्थल। याद रखेगा ये अटाकामा मरुस्थल भी कहां दोस्तों? ये दक्षिणी अमेरिका में स्थित है, ये भी याद। पेटागोनिया और अटाकामा ये दोनों कहां स्थित है दोस्तों? ये दक्षिण अमेरिका में स्थित है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। कर ऑस्ट्रेलिया के ग्रेट विक्टोरिया रेगिस्तान का क्षेत्रफल कितना है? ये जो ग्रेट विक्टोरिया दोस्तों, ठीक है, ग्रेट विक्टोरिया आपने क्या पढ़ा है? ये सर्वाधिक बड़ा है। क्या पढ़ा दोस्तों? सर्वाधिक बड़ा पढ़ा। इसी तरह से पेडीरका क्या पढ़ा दोस्तों? पेडीरका, पेडीरका मरुस्थल, ये क्या दोस्तों? ये आपने पढ़ा सर्वाधिक छोटा, सर्वाधिक, सर्वाधिक छोटा, लेकिन कहां का? याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया का ही, उसके बाहर ना जाइएगा, ठीक है। अच्छा, इसका कितना है दोस्तों? तो याद रखिएगा छह लाख सैंतालीस हजार वर्ग किलोमीटर, छह लाख सैंतालीस हजार वर्ग किलोमीटर में कौन सा फैला हुआ? ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट विक्टोरिया जो रेगिस्तान है ये फैला हुआ है, इसे आप ध्यान रखेंगे। कह रहा है सीरिया हो गया, इराक हो गया, जॉर्डन हो गया, तुर्की हो गया, ये दोस्तों एशिया और यूरोप के ठीक बीच वाले देश हैं, ठीक है। यहाँ पर हमेशा लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। सीरिया तुर्की के बारे में जान ही रहे हैं, आईएसआईएस यहाँ पे सक्रिय रहता है। कह रहा है इन देशों में कौन सा रेगिस्तान स्थित है दोस्तों? तो इसका नाम ही है सीरियन रेगिस्तान। क्या नाम दोस्तों? सीरिया में स्थित होने की वजह से इसे नाम दिया जाता है सीरियन रेगिस्तान, ठीक है, सीरियन रेगिस्तान, इसे आप याद रखेंगे। अच्छा सवाल है। एक सवाल ये भी पूछ देता है कि सीरियन रेगिस्तान का क्षेत्रफल कितना है, तो है तो छोटे में, ठीक है, लेकिन फिर भी इतना छोटा नहीं, लगभग चार लाख, सॉरी पांच लाख बीस हजार वर्ग किलोमीटर में, लगभग पांच लाख लीजिए सीधा सीधा, लगभग पांच लाख लाख ऐसे कर दूं क्या, एक सेकंड रुको, ऐसे कर दे रहा हूं, ठीक है, ज्यादा अच्छा हो जाएगा, लगभग पांच लाख वर्ग किलोमीटर, ठीक है, पांच लाख वर्ग किलोमीटर में कौन सा फैला हुआ दोस्तों? ये जो सीरियन रेगिस्तान है, सीरियन डेजर्ट है, ठीक है, ये दोस्तों फैला हुआ है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और आगे आ जाइए, अगला सवाल देखिए, करा great besin. अच्छा देखिए ध्यान दीजिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, पीछे हम लोगों ने पढ़ा था ग्रेट विक्टोरिया, क्या पढ़ा था दोस्तों? ग्रेट विक्टोरिया पढ़ा था। ये जो ग्रेट विक्टोरिया था दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। कहां पर स्थित है? ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। अभी आपसे क्या पूछ रहा है दोस्तों? अभी आपसे पूछ रहा है great besin. Great besin जो रेगिस्तान दोस्तों ये अमेरिका में स्थित है। कहां पर स्थित है? अमेरिका में। और अमेरिका में कहां पर दोस्तों? ये अमेरिका और मैक्सिको की सीमा पर स्थित है। कहां पर? अमेरिका और मैक्सिको की सीमा पर दोस्तों स्थित है, ठीक है, तो आप इसे याद रख सकते हैं। इसी तरह एक सवाल दे रहा है कि great besin जो रेगिस्तान है इसका क्षेत्रफल कितना है, तो लगभग चार लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास है, ठीक है, चार लाख से ज्यादा ही है, चार लाख एग्जैक्ट आप देखेंगे चार लाख बानवे हजार, ठीक है, चार लाख बानवे हजार वर्ग किलोमीटर दोस्तों बड़ा है। कौन सा? great besin की बात कर रहे हैं, ठीक है। great besin ये कहां पर पड़ता है? ये अमेरिका में है, इसको याद रखेंगे। अगला सवाल दे रहा है चिहुआहुआन, यहाँ आ की मात्रा दीजिए, हुआन, क्या नाम है दोस्तों, फिर से लिख लीजिएगा, ची हु आ चिहुआ, फिर लिखिएगा हुआन, ठीक है, chihuuhan, नाम इतना खतरनाक लग रहा है ना, कह रहा chihuuhan registan ये कहां पर विस्तृत है दोस्तों? यह भी अमेरिका और मैक्सिको में है। कहां पर दोस्तों? अमेरिका, अमेरिका प्लस मैक्सिको। मुझे लग रहा है मैं थोड़ा सा डाउट में आ गया हूं, ठीक है, एक सेकंड। ये जो मैं बताया हूं ना, ये वाला, ये मैक्सिको में नहीं दोस्तों, ये जो great besin है दोस्तों इसको आप अमेरिका करिए, ठीक है। great besin कहां पर है दोस्तों? ये अमेरिका में स्थित है। और chihuuhan जो है ये अमेरिका और मैक्सिको में विकसित है, सीमा नहीं, ये पूरा मैक्सिको, पूरा मैक्सिको नहीं, मतलब मैक्सिको का कुछ हिस्सा और अमेरिका के कुछ हिस्से को मिलाकर के दोस्तों फैला हुआ है। कौन सा? chihuuhan की बात हो रही है, ठीक है, चिहुआ। बाकी जो पेटागोनिया पड़ा था वो कहां पर था दोस्तों? पेटागोनिया और अटाकामा, ये दोनों दोस्तों कहां पर था? ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप पर था, उसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। करा chihuuhan, अच्छा हुआन कर लीजिए, हाँ आ की मात्रा दीजिए, chihuuhan रेगिस्तान का क्षेत्रफल दोस्तों कितना है, ठीक है, chihuuhan का क्षेत्रफल कितना दोस्तों? तो यह है साढ़े चार लाख वर्ग किलोमीटर, ठीक है, फोर पॉइंट फाइव लाख वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये कहां पर स्थित दोस्तों? तो ये अमेरिका और मैक्सिको की सीमा पर है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो क्या क्या पढ़ा, अगर अमेरिका की बात करें तो दोस्तों great besin को याद रखेंगे, great besin को याद रखेंगे। यहां पर दोस्तों चिहुआ, chihuuhan को याद रखेंगे। इसके अलावा दोस्तों मोहावे, मान लीजिए परीक्षा में आपसे पूछ दिया मोहावे, मोहावे नाम का भी दोस्तों एक डेजर्ट है, इसको भी याद रखेगा, यह भी अमेरिका में स्थित है। इसके अलावा आपसे पूछ दे सोनोरान, क्या पूछ दे दोस्तों? सोनोरान, तो सोनोरान भी कहाँ है दोस्तों? यह भी अमेरिका में स्थित है। ये सभी का जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? यूएसए यानी अमेरिका, ठीक है। ये आप ध्यान रखेंगे, तीन चार मरुस्थल हैं, इनको अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा, परीक्षा में यहां से सवाल पूछा जाता है। लिख रहा है ग्रेट सैंडी रेगिस्तान दोस्तों कहाँ स्थित है? ग्रेट सैंडी और ग्रेट विक्टोरिया, ग्रेट सैंडी और ग्रेट विक्टोरिया, ठीक है। ग्रेट विक्टोरिया ये कहां पर स्थित दोस्तों? याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। कहां स्थित है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। बाकी ऑस्ट्रेलिया का सबसे छोटा कौन सा था? पेडिरका, पेडिरका मरुस्थल जो है दोस्तों, मरुस्थल ये क्या था दोस्तों? सबसे छोटा था। क्या पढ़ा था हमने? यह सबसे छोटा मरुस्थल है कहाँ का दोस्तों? ये ऑस्ट्रेलिया का सबसे छोटा मरुस्थल था, ठीक है। अच्छा ग्रेट सैंडी जो है दोस्तों है कितना बड़ा ग्रेट सैंडी? तो बताइए, अगर पूछा जाए सवाल तो क्या बताएंगे इसका क्षेत्रफल? लगभग चार लाख वर्ग किलोमीटर। कितना? लगभग चार लाख वर्ग किलोमीटर दोस्तों फैला हुआ है। कौन सा है? ग्रेट सैंडी है, इसको पढ़िएगा, ठीक है। इसके अलावा दो और रेगिस्तान पढ़िएगा ऑस्ट्रेलिया में। एक तो पूछता है परीक्षा में गिब्सन के बारे में, किसके बारे में पूछता है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया में क्या पढ़ेंगे? गिब्सन रेगिस्तान। कौन सा पूछता है? गिब्सन। कभी पूछे दोस्तों कि गिब्सन रेगिस्तान दोस्तों कहाँ स्थित है, तो क्या बताएंगे? गिब्सन रेगिस्तान ये आपके ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। और एक सवाल और देता है तनामी रेगिस्तान, तनामी, तनामी रेगिस्तान दोस्तों कहाँ स्थित है? यह भी आपके ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो विश्व के जितने भी मुख्य मुख्य रेगिस्तान हैं वो सब मैंने आपको बता दिए। अभी और भी क्लास लूंगा जहां पर दोस्तों और भी रेगिस्तानों के बारे में चर्चा करेंगे। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कम से कम इतना तो आपको याद होना ही चाहिए, इसको छोड़ के न जाइएगा, नहीं तो फिर एग्जाम में फंसेंगे आप लोग, ठीक है। मैंने आपसे कहा ना, आप चाहे ऑनलाइन पढ़ते हैं, आप चाहे ऑफलाइन पढ़ते हैं, इतने सवाल का जवाब आपको अपनी जबान पर रट के रखना है, ठीक है। देखिए कौन क्षेत्रफल के हिसाब से शुरुआत के चार छह हमको याद होने चाहिए, बाकी हर एक का नहीं पूछता, ठीक है। केवल चार छह आपको याद होगा ऊपर से, उतने में काम चल जाएगा। लगभग लगभग तो याद रखो कि हाँ किसके आसपास आंकड़ा है, ये आपको ध्यान देना पड़ेगा। किस देश में इसका विस्तार है, ये आपको ध्यान देना पड़ेगा। किस प्रकार, अभी जितना मैंने आपको बताया लगभग लगभग सभी के सभी क्या है दोस्तों, ये गर्म रेगिस्तान है ज्यादातर, ठीक है, उसी के बारे में पढ़ रहे हैं। आगे भी हम चर्चा करेंगे और भी रेगिस्तान जो है उनके बारे में हम लोग पढ़ा जाएगा, ठीक है। ऐसे वैसे जो पूरी तरह से पढ़ा दिए गए ये उन्हीं के दोस्तों हैंड रिटन नोट्स हैं, इन्हें आप हमारी वेबसाइट या एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। देखिए किताब खरीदेंगे तो किताब तो बाई पोस्ट आपके घर जाती है, ये अगर आप परचेज करेंगे तो इसे लेने के बाद आपको खुद से प्रिंट कराना पड़ेगा, ये ध्यान में रखिएगा। हैंड रिटन नोट्स हैं और यह ई बुक फॉर्मेट में आपको मिलेगा, इसका ध्यान रखें, ठीक है। तो चलिए सेशन ही समाप्त होता है, उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। जिन बच्चों को नहीं पता ये सीरीज शुरुआत से जाके देखिए, एक एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप डिटेल में जाके पुराने वीडियोज भी देखिए, क्योंकि हर एक टॉपिक पर आपको क्लास दिया गया और सभी विषय पर ये चीजें मैं बना रहा हूं। आगे ज्योग्राफी जैसे समाप्त होगा हम indian geography शुरू करेंगे, वो भी समाप्त हो जाएगा तो हम साइंस की बात करेंगे। तो मतलब एक ऐसा प्लेटफॉर्म आपको मिला जहां सब कुछ आपको पढ़ने को मिल रहा है। तो रिविजन के तौर पर ही, लेकिन आप एक बार पढ़ते रहिए, फायदा जरूर मिलेगा। देखिए मूड पटांग के काम भी इसमें नहीं करते हैं। इस लेक्चर को मैं बहुत गंभीरता से रिकॉर्ड करता हूं, बहुत गंभीरता से यहाँ पढ़ाता हूं कि एक एक मुद्दे पर अच्छे से मैं आपको समझा सकूं, बता सकूं, इधर उधर की बात नहीं करता। इसी तरह से सीरियस मोड में पूरी क्लास दी गई, ठीक है। तो मेहनत से आइए, साथ में जुड़िए और पढ़ाई कीजिए। बाकी पीडीएफ वगैरह सब अपने एप्लीकेशन पर, Study91 के एप्लीकेशन पर आपको अवेलेबल कराया हूं, आप चाहें तो वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.